बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पंजे वाले की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। श्री सिन्धी मंथन दो महीने से भी ऊपर हो चुके हैं, डे 49, बीच में सैटरडे संडे ऑफ भी होता है तो दो महीने से कहीं ऊपर हो चुका है। आपके अतिरिक्त इंद्रावती जी क्या कहती हैं, आपके अतिरिक्त हमारा कहीं भी कोई प्रियतम नहीं है, कहीं भी कोई भी नहीं, सिर्फ आप हमारे प्रियतम हैं। ये सिंधी का निचोड़ है सुंदर साथ जी, कहीं भी किसी पर भी समर्पण नहीं लाना, केवल और केवल पिया जी पर समर्पित होना है। कहीं भी और किसी भी प्रकार की कामनाएं हैं पिया जी से कहनी है और कहीं नहीं जाकर कहनी। धीरे धीरे धनी पे समर्पित होंगे तो वो कामनाएं ही खत्म हो जाएंगी, यहाँ की कामनाएं बाकी रहेंगी नहीं। सिर्फ कामना होगी तो अपने पिया जी से, अपने धनी जी से मिलने की कामना होगी और कोई हो ही नहीं सकती ब्रह्म सृष्टियों को। आइए चलते हैं सिंधी के स्वामी जी के द्वारा लिखे हुए अति सुंदर टीका शब्द, आइए चलते हैं। महामती जी की वाणी इतनी सुंदर, अर्थ इतने सुंदर, भावार्थ इतने सुंदर, मैं ही असुंदर क्यों रह गई हूँ? ये पढ़ के जीवन में उतार लूं तो मेरी आत्मा कितनी सुंदरता को जो उसके अंदर समाई हुई है, ऑलरेडी समाई हुई है, केवल असुंदर जीव की ओर देख देख कर बस वो उसकी दृष्टि ऐसी हुई पड़ी है। तो सुंदर साथ जी ये जीव भी सुंदर हो जाएगा ब्रह्मवाणी को पढ़ के। हे सब सांझायूं तो हथ, बार बार सिंधी वाणी हमें बता रही है, सारा कुछ पिया आपके हाथ में है। ये सारी जो पहचान करानी है ना, ये आपके हाथ में है। लाड करो, सांगाए यानी सांजायूं, सांगाए या संग, संग होता है निस्बत, पहचान कराओ, लाड करो, संग करो, ये सारे आपके हाथ में। मैं कुछ नहीं जानती, मैं किसी लायक नहीं, मैं किसी काबिल नहीं हूँ धनी जी, आपके हुक्म के हाथ में सब कुछ है। हे धाम धनी, इस प्रकार की सारी पहचान सांजायूं, संबंध की, निज स्वरूप की कराना आपके ही हाथों में है, केवल आप कर सकते हो और कोई समर्थ नहीं है जो ये कर सके। लाड सांगाए या संग, अब आप हमें लाड करें यानी प्यार करें, सांगाए यानी पहचान दें अपनी, या फिर निस्बत हम-, हमें अपने साथ रखें, हमारा संग करें, ये सब आपके हाथ में। कौल फैल या हाल जो तो हथ में नौ अंग, नौ अंग कहते हैं मेरे, मेरे जो नौ अंग है ना, मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है। हमारी कथनी करनी, कौल फैल हाल रहनी, कथनी करनी रहनी यानी कौल फैल हाल, और शरीर के नौ अंग, पाँच ज्ञानेंद्रिय और चार अंतःकरण भी आपके ही अधीन है, ये मैं जानती हूँ, और किसी के हाथ में ये नहीं है। मन चित्त बुद्ध अहंकार और पाँच ज्ञानेंद्रिय भी आपके ही हाथ में है पिया जी। पेरो केयां जा गालडी, गाल, गाल होता है मतलब गल करना, मतलब बात करना। पेरो केयां जा गालडी, आपने परम धाम में पहले, पेरो मतलब पहले जो बातें कही थी, जो बल, जो गल्लें मेरे साथ की थी, जो बातें की थी, कौन सी बातें की थी सुंदर साथ जी? जो मूल मिलावे में हमारी बातें हुई है ना, चलो खेल देखना है, वहाँ पे बातें करके आए हैं ना, इश्क रब्द की सारी बातें सा रूहके पूरी लगी। इस संसार में आकर मेरी आत्मा को पूर्ण रूप से कब सत्य लगती, हमें भी पता है, हम भी सच्ची मानते हैं उन बातों को, कोई झूठ नहीं मानता सुंदर साथ जी, पर वो लग कैसे जाती हैं, चुभ कैसे जाती हैं, वो बातें चुभती नहीं है हमें, हम उन बातों को बातों की तरह करके निकल जाते हैं सुंदर साथ जी, उन बातों से निकल कैसे पाते हैं? इश्क रब्द कोई छोटी बात हुई है वहाँ पे, जिसमें, जिस सेंटेंस में इश्क आ जाए, क्या वो छोटी बात हो सकती है कभी? वो कितनी भारी बात है सुंदर साथ जी, उसको कह के ऐ-, ऐसे साइड नहीं ले लेनी है फटाफट, वो सारी बातें चुभनी चाहिए मेरे अंदर। कैसे मैं बैठी थी, कैसे मेरी सारी सखियों ने, हमने मिलकर पिया से मांगा था, कहते एक इश्क रब्द भी तुमको याद आ गया ना, तुम्हारी जागनी दूर नहीं है। पर चुभ गया, याद आ गया मतलब ऐसे नहीं कि हाँ मुझे सारा रट्टा पता है क्या क्या हुआ था, नो, आत्मा में जाके चुभती हैं वो बातें, कचोटती हैं कि ये क्या हुआ था, कैसे मैं खेल में आ गई, पिया आपसे दूरी बन गई मेरी, चुभती हैं ये बातें, या फिर क्रैम की हुई है हमने, दो एकम दो, दो दूनी चार, या ऐसे रट्टा मारा हुआ है बस। सुंदर साथ जी, हमें उनका अर्थ पता है, इश्क रब्द क्या होता है, बहुत गहरे भेद हैं इस इश्क रब्द के अंदर, कभी करेंगे सुंदर साथ जी, ये भी Rajji ने समय दिया और साँसें दी तो जरूर इस बारे में भी बात करेंगे। इश्क रब्द केवल वो नहीं है जितना हम सोचते हैं, समझते हैं, पढ़ते हैं, उसके अंदर बहुत गहराइयाँ हैं इश्क रब्द के अंदर। बहुत सुंदर कहते हैं मेरी आत्मा को पूर्ण रूप से वो बातें सत्य लगी। सत्य लगने का मतलब सच लगना नहीं है कि हमें विश्वास है उन बातों पे, कहते चुभ गई वो मुझे बातें। ये महामती जी हैं जिनको चुभ जाती हैं।
और ये हम हैं जो केवल पढ़ते हैं और पढ़ के जैसे एक पाठ पढ़ा जाता है, जैसे हम स्कूल में स्टोरीज पढ़ा करते थे और ऐसा लगता था कि मेरी थोड़ी स्टोरी है ये, मेरा थोड़ी कोई लेना देना इसके साथ, एक दूसरे व्यक्ति की कहानी की तरह पढ़ के आगे चले जाते हैं। श्री बीतक साहब को भी हम कहते जरूर हैं सुंदर साथ जी की हमारी बीतक है, उन मोमिनों की बीतक है, पर हम उनको एक स्टोरी समझ के छोड़ देते हैं, फिर फिर से आते हैं, फिर आते हैं, फिर उनको छोड़ देते, रहनी में नहीं उतारते। यदि वो मेरी होती तो मेरा जीवन आज बन चुकी होती, मेरा जीवन आज बदल चुकी होती। मेरा जीवन क्यों नहीं बदला? अभी तक क्यों पूछना पड़ रहा है कि मुझे ये अनुभव क्यों नहीं होता? यदि वो मेरी होती, यदि मेरी ब्रह्मवाणी मुझे चुभती, एक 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 बिंदु इसका चुभ जाता, मेरे छलनी कर जाता, मेरे जीव के दिल को छलनी कर जाता, अगर इसका एक एक शब्द, एक एक मात्रा तो क्या, एक एक खाली जगह जो छोड़ी हुई है ना, वो और डीप है सुंदर साथ जी। अगर ये कर जाती तो मैं बदल चुकी होती, मैं ट्रांसफॉर्म हो चुका होता। मैं तो आत्मा हूं, मैंने जो जीव धारण किया है, मैंने जो शरीर धारण किया है, वो अभी तक बदल चुका होता यदि ये टच किया होता मुझे एक शब्द इसका। तो अब धीरे धीरे रहनी में बदलाव आ रहा है, मतलब वाणी अंदर प्रवेश कर रही है सुंदर साथ जी, बस लगे रहना है, छोड़ना नहीं है। और केवल इतने घंटों में इसको सीमित नहीं करना है कि दो तीन घंटे हमने सुनी, बस इतना ही लेना देना था धनी आपसे, कल फिर जुड़ेंगे ना, इतना समय दे तो रहे हैं आपको। No, he wants your heart, whole heartedly आपको देना है वो अपना दिल। कहते हैं थोड़ा सा इधर थोड़ा सा इधर नहीं है। मैं ट्वेंटी फोर बाय सेवन अगर बैठा हूं, मैं हंड्रेड परसेंट तुम्हारे लिए बैठा हूं, तो तेरा भी मुझे हंड्रेड परसेंट चाहिए। फिर मुझे नाइन्टी नाइन से भी नहीं चलेगा, मुझे ninety nine point nine nine percent से, निन्यानवे पॉइंट नौ नौ परसेंट से भी नहीं चलेगा, मुझे सौ प्रतिशत चाहिए। हंड्रेड परसेंट तुम्हारा दिल मेरा होना चाहिए, तब बात बने। फिर तुम्हें पूछना नहीं पड़ेगा कि मैं तुम्हारे पास क्यों नहीं आता, मैं तो, मैं ही तो आया हूं, तभी तो तेरा दिल मेरी तरफ लगने लगा है, पहले तो लगता ही नहीं था, मैं ही तो तेरे पास हूं, तभी तो तेरा दिल मेरी ओर झुकने लगा है, मेरी ओर खींचने लगा है, मैंने ही तो किया है ये। और तू मुझसे पूछती है, मेरी व्याकुलता देख।
कहते हैं आपने परम धाम में जो बातें कही थी ना, पूर्ण रूप से चुभ रही हैं, तो हमें ये सीखना है इंद्रावती जी से, चुपके चुपके सुंदर साथ जी इन शब्दों के द्वारा मेरा सतगुरु, मेरी इंद्रावती, मेरी महामती, मेरे पिया जी सिखा रहे हैं कि मैंने देखा तू भी देख सकती है, मैं आनंद लेता हूँ लेती हूँ, तू भी ले सकती है। बस ये होना चाहिए अंदर सुंदर साथ जी, सुनते ही जार जार हो जाना चाहिए। ये वशीकरण मंत्र चुपके चुपके सिखा रहे हैं, नाम नहीं दे रहे कि ये मंत्र है। अप्लाई करना है सुंदर साथ जी इस मंत्र को। कहते हैं सा रूह के पूरी लगी, ये मुझे बिल्कुल सत्य लगी, पूरी धस गई मेरे अंदर जाके, ये पूरी लगी मुझे, अंदर चुभ गई पूरी की पूरी। वाणी में एक शब्द ऐसा नहीं है जो अंदर कलेजे घाव ना करता हो। हिक तो रे को ना कितई, कहते हैं एक तेरे हिक तो, एक हिक मंगा दीदार, एक तेरा दीदार, एक तेरे बिना कोई नहीं है मेरा। कहना नहीं है बस सुंदर साथ जी, कहते कहते दशकों बीत गए हैं पर ये अप्लाई नहीं हुआ है अभी तक कि एक तेरे बिना मेरा कोई नहीं है, मन से कोई नहीं है। निकाल देना सबको, अपने दिल से बाहर निकाल देना, जुड़ाव नहीं रखना सुंदर साथ जी, मोह नहीं रखना। प्रेम पिया अंदर होंगे सबके लिए निकलेगा, तो रिश्तेदारों संबंधियों के लिए क्यों नहीं निकलेगा भला। प्रेम का पुंज बन जाएँगे हम, जब अंदर पुंज है तो रूह को पुंज बना देगा सुंदर साथ जी। ऐसी प्रेम की किरणें फूटेंगी, कोई अछूता नहीं रह पाएगा, चाहे रिश्ते संदार संबंधी मित्र ही क्यों ना हो, रहनी से फूटेगा वो बाहर। पर प्रेम अपने आप आएगा सुंदर साथ जी, उनके लिए मोह खत्म करेंगे तो वो प्रेम में ट्रांसफॉर्मेशन होगी। जब तक मोह फंसा हुआ है ना, पता नहीं इसका क्या होगा, पता नहीं ये कैसे होगा, आगे जाके बच्चे का भविष्य क्या होगा, ये क्या होगा, मैं ऐसे कैसे कर-, नथिंग नथिंग। अभी भी ये विचार आते हैं तो सुंदर साथ जी सॉरी टू से हम बहुत बिहाइंड हैं अभी। सिंधी बहुत आगे की बात कर रही हैं। फिर पहले सिंधी की प्री रिक्विजिट है ये, इन सबसे ऊँचा उठ के आना अगर सिंधी को अंदर उतारना है तो, अगर वो रस लेना है ना इन चीजों से, प्री रिक्विजिट है ये। रास का प्री रिक्विजिट है कि शरीर और जीव के विकारों से ऊपर उठ के उसको पढ़ना, तब तो अंदर जाएगी, नहीं तो विकार भाव ही अंदर आएँगे उनको पढ़ के। पहले ही बता दिया उन्होंने, टीका पढ़ने से पहले लिख देते हैं वो।
सिंधी का भी वही है। इन माया के दुखों से, रोनों से रोते रहते हो, इसके लिए वहां से उठ के आना, इसकी चाहना लेके आए हो सिंधी पढ़ने, कुछ नहीं अंदर जाएगा। छोड़ दीजिए सुंदर साथ जी, समर्पित होना होता है, लीव it, Rajji पे छोड़ दीजिए, मैं बेस्ट करूंगी, या जिसका सतंग आंख में नहीं हिलानी पड़ती, करोड़ों ब्रह्मांड बना देता है, इशारा भी नहीं करना पड़ता उनको, वो ब्रह्मांड उन्होंने बनाया है। सुंदर साथ जी, मैं बेस्ट कर लूंगी कि मेरे Rajji कर लेंगे, ब्रह्मांड की ठेकेदारी मैंने नहीं ले रखी है, Rajji पे छोड़ दीजिए, ठेका लेना प्रेम का लीजिए सुंदर साथ जी, दावा लीजिए प्रेम का। यहाँ का सब कुछ दिल से निकालेंगे तब धनी को दिल दे पाएंगे। ये वाला भरा हुआ दिल नहीं चाहिए उनको, माया के कचरे से भरा हुआ दिल नहीं चाहिए। कहते हैं दोगे भी तो क्या स्वीकार होगा, बोलते हैं दो दिल विरहा के दो आंसू गिरा के देना, बस विरहा के आंसू निकलेंगे ही नहीं उनके लिए, कैसे भिगोएंगे। विरहा के आंसू तो संबंधियों के लिए, धन के लिए, रिश्तेदारों के लिए, प्रतिष्ठा के लिए निकल रहे हैं। प्रतिष्ठा जरा सी दूर जाए उसके लिए विरहा होने लग जाता है, धन जरा सा कम हो उसके लिए विरहा होने लग जाता है, ओहो इस बार बहुत नुकसान हो गया। बच्चे जरा सा कम परफॉर्म करने लग जाएं, विरहा होने लग जाता है। सारा विरहा तो इस संसार के लिए भरा पड़ा है सुंदर साथ जी, उसके दो आंसू कैसे निकलेंगे, उसके लिए वो हूक कैसे निकलेगी अंदर से, कैसे मुड़ेंगे अंदर सुंदर साथ जी। इसलिए एक बार ट्रायल बेसिस पर हम करते हैं ना, करते हैं ना ट्रायल, चलो इस बार ट्राई कर लेते हैं, अच्छा हुआ तो अगली बार करेंगे, नहीं तो छोड़ देंगे। एक बार ट्रायल बेसिस पे एक महीने के लिए करके देखिए कैसे चलता है, ओनली फॉर वन मंथ, चालीस दिन के लिए ना, कहते इक्कीस दिन कुछ कर लो ना उसकी आदत पड़ जाती, चालीस भी ज्यादा हो गया, इक्कीस दिन के लिए करके देख लीजिए कि यदि मैं दिल से छोड़ देती हूँ, काम करते रहना है, कोई नहीं कह रहा घर के कार्य मत कीजिए प्लीज, कोई नहीं कह रहा जॉब छोड़ दीजिए, बिजनेस छोड़ दीजिए, घर के काम बंद कर दीजिए, बच्चों को पढ़ाना बंद कर दीजिए, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज इस जीव पे शरीर पे हैं वो करते रहिए, बस उसमें मरना बंद कर दीजिए कि ये नहीं हुआ तो पता नहीं क्या हो जाएगा, जो लिखा है जैसे लिखा है वैसे ही होगा। मैं सोचती थी सुंदर साथ जी, I have gone into depression, मैं वहां से वापस आई हूँ, बाद में मैं सोचती थी मेरे पेरेंट्स भी, हर एक के माता पिता अपने बच्चों का कितना ध्यान रखते हैं, उनसे कितना प्यार करते हैं, पर आज यदि मेरे पे आज नहीं है, जब भी डिप्रेशन में थी, मेरे पे जब वो मुश्किलें इतनी आती हैं तो मेरे माता पिता क्या कितना कर लेंगे वो।
क्या कुछ कर सकते हैं? वो बंधे हुए होते हैं उनके हाथ। जो मुझ पे आना है वो आना ही है, कोई नहीं रोक सकता उसको। क्या माता पिता उन परिस्थितियों को आने से रोक सकते हैं? No, they can't. हमारे बच्चों पे जो परिस्थितियां लिखी हुई हैं क्या हम रोक सकते हैं सुंदर साथ जी? No, unfortunately not. हम कुछ नहीं कर सकते जब ऐसा आता है। ये जो लिखा हुआ है वो होना ही होना है। तो रो रो के समय व्यर्थ क्यों किया? मैंने किया है, मैं इसलिए आपको कह रही हूँ मेरे वाली गलतियां आप मत कीजिएगा सुंदर साथ जी। रो रो के समय व्यर्थ क्यों किया? जो होना था वही तो होना था, और जो नहीं होना था वो नहीं होना था। खुश होके भी समय क्यों व्यर्थ किया और रो के भी समय क्यों व्यर्थ किया? ये तो होता जा रहा है, जैसा पिया के दिल में लिखा हुआ है वैसा वैसा होता जा रहा है। समभाव में रहना सीखते हैं हम जब ऐसी परिस्थितियां आती हैं। शुक्र है पिया, ऐसी परिस्थितियों से सीखा है, सुध आई है कि मेरे धनी तू ही है जो है, तो ऐसी परिस्थितियां और देना पिया जी मेरा, ताकि ये जन्म वेस्ट ना हो जाए। अब जब भी मैं मुड़ने लगूं तो और भरपूर देना धनी वो दुख, ताकि मैं तेरी ओर लगी रहूं। ये तो सौदा ही बड़ा सस्ता है पिया जी। जो आप दोगे खिड़े मत्थे, खिले हुए माथे से हंसी खुशी स्वीकार है, क्योंकि अब मुझे कुछ चाहिए ही नहीं, अब मुझे तू चाहिए। आज सुबह मैंने एक चर्चा सुनी, स्वामी जी तो बोलते हैं परम धाम के सुख भी मत मांगो उनसे, बोलो खालिस शुद्ध तुम ही चाहिए हमें, मुझे कुछ नहीं चाहिए, और तुम हो तो परम धाम के सुख हैं। लीला भी अकेली थोड़ी करती फिरूंगी वहां, तेरे साथ ही तो करनी है। घर वाला ही अपना है तो घर तो दिखाएगा ही ना सुंदर साथ जी। पिया को मांगना है पिया से बस, और कुछ नहीं चाहिए पिया जी। अब कहते हैं आपके Taartam ज्ञान से, इसी से स्पष्ट हुआ है, हे तोहिजे इल्मे, आपके इल्म से कभी नहीं कहना एक शब्द भी मेरा है, हमारा है ही नहीं। फरामोश जो होते हैं उनके शब्द कहाँ से आते हैं? जो बेचारे नींद में बैठे हैं कहाँ से शब्द लेकर आएंगे? फरामोशी में आत्माएं हैं, हम तो आत्म रूप में आए हैं, आत्म भी फरामोशी में ऊपर से धीरे धीरे जागृत करते जा रहे हैं, पर ये शब्द उसके नहीं हो सकते। ये मेरे पिया के शब्द हैं, जो मूल स्वरूप जागृत बैठा है, शब्दातीत जो वहां बैठा है, शब्दों में वो लेकर आ रहा है, और हर मुख से उसके शब्द निकल रहे हैं। अपना नहीं लेना सुंदर साथ जी कभी भी कि मैं कुछ कर सकती हूँ। We are nothing, we are nowhere, nothing, कहीं नहीं है हम।
ये पिया ही हैं जो कर सकते हैं। आपके Taartam ज्ञान से हमेशा याद रखना है, कभी नहीं कहना कि मुझे पिया कहो, मुझे धनी कहो। वी आर नो वेयर सुंदर साथ जी, प्लीज अगुओं को आग दोए जरूर ध्यान रखिएगा। Rajji सबको, सबको दें कि वो याद रख सकें कि ये मेरे पिया जी का ज्ञान है, जागृत जो होता है उसका हो सकता है सुंदर साथ जी। बस वो यूज कर रहे हैं इसको, इन ये जो तन है इनको यूज कर रहे हैं, उनको प्रयोग कर रहे हैं, उनको शोभा दे रहे हैं, इन जीवों को, उन आत्माओं को शोभा दे रहे हैं। करने वाला वो खुद है, कोई नहीं कर सकता। आपके Taartam ज्ञान से, छोटा सा शब्द है, आपके लिख दिया सुंदर साथ जी, Taartam ज्ञान नहीं लिखा कि Taartam ज्ञान से मुझे स्पष्ट हो गया, हमें स्पष्ट नहीं हो सकता। तो ही जे इल्म में लिखा है, सारे सागर उसके हैं। बार बार इंद्रावती जी याद करा रही हैं, तुम ही सब कुछ हो, तुम ही नचाते हो, तेरा ही सब कुछ है, ये इल्म भी आपका है, ये इश्क भी आपका है। यही तो सुंदर साथ जी कहते हैं, जीरो से ये रेस स्टार्ट करनी है इश्क की। अब यही तो रब्त करके आए थे, मेरा है। बोलते सारा मुझे भूले तो इसके दिया भुलाए, तुझे इश्क भी पूरा भूल गया। अब जीरो से देखो कौन धाए के दौड़ती है और ले लेती है मुझसे इश्क और मेरी ओर भागती है। देखो कौन आता है। इंद्रावती जी देखो कैसे पहुँच गई सुंदर साथ जी, धाए के पहुँच गई उनके पास। जीरो से स्टार्ट हुआ है यहाँ काम, अब है नहीं हमारे पास कुछ भी। ये है बात सारी। पिया की पहचान कर लेनी है, लेते जाना है, खींचते जाना है तो उनके पास सारा ऐसे बूंद बूंद करके पिलाते जाएँगे और हम खींचते चले जाएँगे उनकी ओर, पता भी नहीं लगेगा। दुनिया के लिए बावरे हो जाएँगे सुंदर साथ जी, कभी पता नहीं लगेगा कि सामने क्या मैं कार्य कर रही हूँ, क्योंकि आँखों में तो आप समाये हो धनी जी। मुस्कुराने यहाँ प्रेम हो जाता है ना, तो भी बैठे बैठे अपने आप उसकी यादों में, उसके ख्यालों में कैसे फेस पे एक्सप्रेशंस आने लग जाते हैं। तो ये तो धनी है। अखंड प्रेम जब होता है तो कैसी हालत हो जाती होगी सुंदर साथ जी। आपके Taartam ज्ञान से ये स्पष्ट हो गया है कि आपके अतिरिक्त हमारा कहीं भी कोई प्रियतम नहीं है। इस संबंध में सारे संशय समाप्त हो गए। अब तो वो बात भी नहीं आती कि हम कहीं और जाएँगे। कोई भी कष्ट, ये जीव का, जीव कौन है, मैं नहीं हूँ ये।
अभी अभी मेरा समय आ जाए, जीव यहाँ खड़ा होगा, आत्मा अपना कोई और जीव पकड़ने चली जाएगी, अगर नहीं जागी Rajji करें, इस बार ऐसा ना हो। अब यही कहना है, यही करना है, कह तो रहे ही हैं सारे, हम तो पक्का ही पन्ना जी की तरहटी में जाएँगे, मेरा तो सतगुरु लेने आएगा। ऐसे कारज करेंगे तो लेने आएगा, पिछली बार भी कभी नहीं आए सतगुरु लेने, यमराज ही लेने आएँगे सुंदर साथ जी, नहीं तो जीव को तो आएँगे ही लेने, आत्मा को भी दूसरे जीव पे डाल देंगे। ये कटु सत्य है, ये हर बार होता आया है। ठप्पे लगाने बहुत इजी होते, पर वो पजल का मिसिंग पीस ढूंढना पड़ेगा। उस रहनी को जो वाणी सिखा रही है, केवल सीखना नहीं, उतारना पड़ेगा, प्रैक्टिकल करना पड़ेगा, उस लैब में जाना पड़ेगा सुंदर साथ जी, जिस लैब में हम साढ़े चार सौ वर्ष से नहीं जा पाए, वहाँ से गुजर के पन्ना जी की तरहटी का रास्ता आता है। और हम चाहते हैं हम जहाँ हैं वहीं से पन्ना जी की तरहटी चले जाएँ, वो उस लैब के बिना मिलता ही नहीं है। बोलते थ्योरी थ्योरी की क्लास में से तो बाहर ही निकला जाता है, तो थ्योरी की क्लास में पढ़ना, फिर एक और में प्रवेश कर जाना, एक और मानव तन में, क्योंकि इस रास्ते से जिस क्लासरूम में बैठे हो ना, केवल ज्ञान करते रहोगे तो उससे तो फिर एक और तन मिल जाएगा, उसमें चले जाना। फिर तीस चालीस साल की बीच में गैप पड़ेगा, इतना लंबा रास्ता हो जाएगा सुंदर साथ जी। अभी मौका हाथ में है, लैब बिल्कुल पास में है, प्रयोगशाला बिल्कुल पास में है, चितवन की प्रयोगशाला है वो। पहले रहनी की प्रयोगशाला आती है, छोटी वाली, कहते पहले उतारो जो जो पढ़ रहे हो, सुन रहे हो, मंथन कर रहे हो अपने जीवन में, पल पल में जीवन बहुत बड़ा हो जाता है। एक एक पल को घटित करो वाणी के हिसाब से, वाणी को हिस्सा बनाओ अपने लाइफ का, अपने एक एक पल में वाणी और बीतक उतर रही है कि नहीं उतर रही, that is more important. पढ़ रहे हैं, कर रहे हैं, पर उतर रही है कि नहीं, पहले उस प्रयोगशाला में चलो, उसके बाद दरवाजा खुलता है उसी में से। अटैच्ड है सुंदर साथ जी, वो अटैच्ड रूम्स होते हैं ना, दरवाजा खुलेगा, चितवन की प्रयोगशाला में प्रवेश करोगे, करते करते दर्शन तो होंगे, बातें होंगी, फिर जब ये तन खत्म होने का समय आएगा ना, फिर वो दरवाजा खुलेगा तो सीधा पन्ना जी की तरहटी तक ही जाता है वहाँ, और कहीं जाता ही नहीं है वो। पर उसके पहले कोरी बातें हो जाएँगी। इसलिए अब करना है सुंदर साथ जी, जीवन में जीवन बहुत फैलाव हो जाता है, मुझे लगता है जीवन में उतारना बहुत बड़ी बात हो जाती है। Now is the time, present moment, अभी समय है इसको उतारने का। कल से करेंगे, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, अभी से, right now is the time.
कोई भी घटना हो रही है जीवन में, घटना नहीं हो रही, आज कोई घटना ही नहीं हो रही हमारे जीवन में, बस रूटीन चल रहा है जैसे चलता है। क्या वो रूटीन वाणी और बीतक के अनुसार चल रहा है कि नहीं चल रहा? क्या मैंने दिल पिया को दे दिया है या अभी भी माया के कार्य करते करते भी पिया तुम चल रहे हो मेरे दिल में, तो कोई कमी हो रही है। जाओ जाओ फिर से पढ़ के आओ, चौपाई के शब्द लेकर आओ, या जो सुना है उसको फिर से अंदर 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 सोचो उसके बारे में। कल मैंने देखा, मुझे बड़ी सुंदर बात प्रवीण भाई जी की अभी याद आई। उन्होंने कहा निस्बत निस्बत, उन्होंने पहली बार ये शब्द सुने हैं सुंदर साथ जी, अभी अभी सुंदर साथ बने हैं, वो एक साल पूरा हुआ है। कहते मैं सोचता था संबंध निस्बत क्या फर्क है, निस्बत कितना सुंदर शब्द दे दिया। डॉक्टर के पास जाते जाते एक घंटा एक शब्द पे ही मंथन चलता जा रहा है। कहते मेरे दिल में आया निस मतलब निस्वार्थ, बत मतलब सोहबत। तो जिससे मेरी निस्वार्थ सोहबत है ना मेरे पिया से, वो मेरी निस्बत को गाढ़ा करती है। यहाँ के सारे नाते स्वार्थ वाले हैं, मेरे पिया से मेरा नाता ऐसा नहीं है, मैं उसको निस्बत मानता हूँ। एक घंटे तक अंदर सोच सोच के उनके दिल ने ये निष्कर्ष निकाला सुंदर साथ जी, how beautiful is that कि पूरा एक घंटा वो पिया की निस्बत में रहे, उस शब्द में ही रहे। तो हम सुंदर साथ को भी ज्ञान में रहिए सुंदर साथ जी। ज्ञान दृष्टि से तो देखा नहीं पहले, ज्ञान दृष्टि से देखने की प्रयोगशाला पहले है, फिर दिखेंगे वो शुद्ध स्वरूप में, तब दिखेंगे। पहले ज्ञान दृष्टि से तो कहते हैं देख लो। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, आप सबके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। किसी भी प्रकार का कोई भी शब्द आहत कर जाए तो इस छोटी सी चरण धूल भी अभी बनी भी नहीं हो, चरण धूल भी सुंदर साथ की चरण धूल भी बहुत कीमती होती है, बहुत सौभाग्यशाली होती है। मैं तो अभी वो भी बनने के प्रोसेस में हूँ सुंदर साथ जी, बिगिनर हूँ, इसलिए मुझे साथ साथ जरूर क्षमा कीजिएगा। प्रणाम जी, सॉरी मैं आपकी बात नहीं मान पा रही हूँ। प्रणाम जी, आइए।